Welcome to next exam. आज है 20 अगस्त 2022 और 20 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व मानवतावादी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 19 अगस्त को विश्व मानवतावादी दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। विश्व मानवतावादी दिवस यानी कि वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे, ये ऐसे लोगों को याद करने के लिए मनाया जाता है जो बिना अपनी लाइफ की परवाह किए लोगों की मदद के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 17 अगस्त को पारसी नववर्ष मनाया गया और पारसी नववर्ष को क्या कहते हैं? नव रोज। नव मतलब नया, रोज मतलब दिन। तो पारसी नववर्ष 17 अगस्त को मनाया गया। और इंडोनेशियाई स्वतंत्रता दिवस ये भी 17 अगस्त को मनाया गया। 16 अगस्त को बेनिंगटन बैटल डे मनाया गया। 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाया गया। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, विश्व हाथी दिवस और विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया। 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस और वर्ल्ड लायन डे मनाया गया। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया। 9 अगस्त को ही नागासाकी दिवस भी मनाया गया। 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस मनाया गया। 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया और 7 अगस्त को ही राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस भी मनाया गया। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई। पिंगली वेंकैया, इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का प्रारंभिक डिजाइन तैयार किया था। अच्छा, 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया गया और 1 अगस्त को ही वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया गया। तो अगस्त में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो।
आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार स्नातकों के लिए टेक सेंटर का उद्घाटन करेगी? तो अभी राजस्थान सरकार स्नातक ग्रेजुएट जो हैं, जो ग्रेजुएट हैं, टेक्निकल ग्रेजुएट हैं, उनके लिए टेक सेंटर का उद्घाटन करेगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। तकनीकी स्नातक यानी कि जो टेक्निकल ग्रेजुएट हैं उनको अधिक रोजगार परक बनाने के लिए राजस्थान सरकार टेक सेंटर का उद्घाटन करेगी। अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान की गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, अभी संतोष कुमार सिंह को राजस्थान तकनीक विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया है। वीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का अनावरण अभी राजस्थान के जोधपुर में किया गया। राजस्थान में पुष्कर में सैंड आर्ट पार्क बनकर अभी तैयार हुआ है। भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत राजस्थान में आयोजित की जाएगी। भारत का पहला सर्व महिला सहकारी बैंक राजस्थान में स्थापित किया जाएगा। राजस्थान सरकार विधानसभा में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पेश करेगी। झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद राजस्थान यूरेनियम खनन में प्रवेश करने वाला तीसरा राज्य बना है। राजस्थान सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है और केवलादेव घाना पक्षी विहार है। अच्छा, मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व ये भी राजस्थान में है। मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व ये याद रखना है, ये राजस्थान में। अच्छा, राजस्थान का एक कठपुतली नृत्य आपने सुना होगा, कठपुतली नृत्य, ये राजस्थान का फेमस नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश की पहली electric double decker AC bus कहां शुरू हुई है? तो देश की पहली electric double decker AC bus अभी मुंबई में शुरू हुई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है और इसका उद्घाटन किया है हमारे सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य का मंडला पहला आदिवासी कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बना है? तो मंडला ये मध्य प्रदेश में है और ये पहला आदिवासी कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, माइंड में क्लिक किया कि कार्यात्मक रूप से साक्षर का क्या मतलब है? ये चीजें माइंड में क्लिक करनी चाहिए। आप एक हैबिट डेवलप करो, जब भी कोई चीज आपको समझ में ना आए तुरंत वहीं रुक जाओ और उसके बारे में सोचो। जैसे ये कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला मैंने आपको बता दिया, लेकिन आपने नहीं सोचा।
इसका मतलब क्या होता है? कार्यात्मक रूप से साक्षर का मतलब है कि उस जिले में जितने भी आदिवासी लोग हैं वो अपना नाम लिख लेते हैं, सिर्फ नाम लिख लेते हैं, इसी से कार्यात्मक रूप से साक्षर हो गए। तो मध्य प्रदेश का मंडला पहला आदिवासी जिला बना है जो कार्यात्मक रूप से साक्षर है। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। अच्छा, जब भी आप भोपाल सुनते हैं, मैं आपको हमेशा बताता हूं भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अच्छा, अभी मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की है। विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र मध्य प्रदेश में बनाया जाएगा। अमर शहीद चंद्रशेखर की भव्य प्रतिमा अभी भोपाल में स्थापित की जाएगी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भोपाल में आरोग्य मंथन कार्यक्रम का उद्घाटन किया। उस टाइम राष्ट्रपति थे रामनाथ कोविंद, जब उन्होंने ये आरोग्य मंथन कार्यक्रम का उद्घाटन मध्य प्रदेश में किया था। अभी हमारी राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं। ये मध्य प्रदेश के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूईएफए लीग खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर कौन बनी है? तो यूईएफए महिला चैंपियंस लीग खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर बनी है मनीषा कल्याण। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, ये है मनीषा कल्याण। अच्छा, यूईएफए इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है Union of European Football Association. क्या है? Union of European Football Association. Next question है, हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने कहां केवल महिला कर्मचारियों द्वारा संचालित शाखा खोली है? तो अभी एचडीएफसी बैंक ने केरल के कोझिकोड में केवल महिला कर्मचारियों द्वारा संचालित अपनी एक ब्रांच खोली है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, यानी कि यहां पे जितने भी इंप्लॉय रहेंगी सारी लेडीज रहेंगी। अब एचडीएफसी बैंक, तो एचडीएफसी बैंक की स्थापना कब हुई थी? एचडीएफसी बैंक की स्थापना हुई 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसकी प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? शशिधर जगदीशन। कौन है? शशिधर जगदीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव नियुक्त किया गया है? तो अभी आईएएस अधिकारी राजेश वर्मा को हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, राजेश वर्मा। ये उड़ीसा कैडर के 1987 बैच के आईएएस अधिकारी हैं।
अब इनको अपॉइंट किया गया है। तो अभी रिसेंटली जितने भी अपॉइंटमेंट हुए हैं वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। जैसे भारती एयरटेल ने गोपाल विट्टल को प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। पीयूष गोयल को नेट ग्रिड का सीईओ नियुक्त किया गया है। भारत पे ने नलिन नेगी को सीएफओ के रूप में नामित किया है। यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में इंद्रजीत कैमोत्रा को नियुक्त किया गया है और सुरेश एन पटेल ने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है। रंजीत रथ ने ऑयल इंडिया के सीएमडी के रूप में पदभार ग्रहण किया है। अच्छा, यहाँ पे दो नाम और लिखे हैं, श्वेता सिंह और नकुल जैन। तो श्वेता सिंह ये पीएमओ में नई निदेशक बनी है और नकुल जैन ये पेटीएम पेमेंट सर्विसेज के नए सीईओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पेटीएम ने पीओएस उपकरण लगाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो पेटीएम ने पीओएस उपकरण लगाने के लिए सैमसंग के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पीओएस इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? पॉइंट ऑफ सेल। जो मशीन होती है, आपने देखा होगा आप पेटीएम पे पेमेंट करते हैं, जिस मशीन में आप कार्ड स्वैप करते हैं उसे पॉइंट ऑफ सेल बोलते हैं, पॉइंट ऑफ सेल उपकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एच ए एल कहां पहला विदेशी विपणन कार्यालय खोलेगा? तो अभी एच ए एल मलेशिया में अपना पहला विदेशी विपणन कार्यालय खोलेगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये मलेशिया के कुआलालंपुर में अंतर्राष्ट्रीय विपणन और बिक्री कार्यालय खोलेगा। अब एच ए एल यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इसकी स्थापना कब हुई? 1963 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड चेयरमैन कौन है? आर माधवन। कौन है? आर माधवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने किसे एमडी एंड सीईओ के रूप में पदोन्नत किया है? तो बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने अभी अनुज पोद्दार को एमडी एंड सीईओ के रूप में पदोन्नत किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं अनुज पोद्दार और इन्हीं को बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने एमडी एंड सीईओ के रूप में पदोन्नत किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो अभी गोवा हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, यानी कि गोवा के हर घर में शुद्ध पेयजल का कनेक्शन पहुंच चुका है। तो हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य गोवा बना है। दूसरा कौन बना है? दादरा नगर हवेली। और तीसरा बना है दमन दीव। अब गोवा पहला बना है तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत। और गोवा के गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई। अच्छा, अभी साओ जोआओ फेस्टिवल गोवा में मनाया गया।
बारहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप गोवा में हुई है। निर्मला सीतारमण ने अभी गोवा में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया है। गोवा के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं जसपाल सिंह। रेबीज मुक्त घोषित होने वाला पहला राज्य गोवा बना है। पहला एल्कोहल म्यूजियम अभी गोवा में खोला। गोवा में बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटेगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और मोलम नेशनल पार्क है। मोलम नेशनल पार्क इसे भगवान महावीर नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन संयुक्त राष्ट्र के उच्च स्तरीय इंटरनेट पैनल में नियुक्त हुए हैं? तो अभी अलकेश शर्मा संयुक्त राष्ट्र के उच्च स्तरीय इंटरनेट पैनल में नियुक्त हुए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं अलकेश कुमार शर्मा और यही संयुक्त राष्ट्र के उच्च स्तरीय इंटरनेट पैनल में नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने भारतीय खाद्य निगम के साथ समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी एक्सिस बैंक ने भारतीय खाद्य निगम के साथ समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई? 1993 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? अमिताभ चौधरी। कौन है? अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण कहां आयोजित हुआ है? तो अभी एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कपड़ा उद्योग में हो रही तकनीकी प्रगति पर चर्चा करने के लिए एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की है? तो अभी महाराष्ट्र ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। दही हांडी उत्सव आपने टीवी में जरूर देखा होगा। इसमें क्या होता है, हवा में रस्सी से एक मटकी लटकाई जाती है जिसमें दही भरा होता है और उस मटकी को फिर लोग पिरामिड बना के फोड़ते हैं और जो लोग फोड़ते हैं उन्हें गोविंदा कहा जाता है। तो ये होता है दही हांडी उत्सव। तो दही हांडी को अब खेल का दर्जा देने की घोषणा महाराष्ट्र ने की है और महाराष्ट्र सरकार ने यह भी घोषणा की है कि जो भी दही हांडी में पार्टिसिपेट करेंगे उनको खेल कोटे से गवर्नमेंट में रिजर्वेशन भी मिलेगा, जो गवर्नमेंट जॉब होती है उनमें रिजर्वेशन भी मिलेगा।
अब महाराष्ट्र, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र की चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र की गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अभी भारत ने नागपुर में सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य महाराष्ट्र बन गया है। ध्यान रखना, चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है। फलों का सबसे बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश है। सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है और मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक तमिलनाडु है। अभी महाराष्ट्र की कैबिनेट ने जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी। माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना और दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला इंटरनेट रेडियो रेडियो दक्ष महाराष्ट्र के नागपुर में लॉन्च हुआ है। इतना आपको महाराष्ट्र के बारे में याद रखना है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम पहल किस राज्य ने शुरू की? तो अभी उत्तराखंड ने स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम पहल शुरू की। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.